Assalamualaikum, this is Irshad and uh, today we are going to discuss about of electrostatic potential and uh, electric potential. अच्छा बेटा, इससे पहले हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस के बारे में डिस्कशन की है और इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस में आप लोगों ने पढ़ा है कि इमेजिनरी लाइंस है, ख्याली तसव्वुराती लाइंस है, जो किसी भी चार्ज यानी अगर पॉजिटिव चार्ज है तो ये फील्ड लाइंस आउटवर्ड होंगे, अगर नेगेटिव चार्ज है तो ये इनवर्ड होंगे। अब देखिए Electric potential, Electrostatic potential ये क्या है, ठीक है। सो, इधर पर अगर मैं आप लोगों से कहूँ कि potential energy, जिस तरह आपने मैकेनिक्स में पढ़ा है potential energy क्या है, तो आप लोगों आप लोगों ने जो डेफिनेशन किया था इसका, तो आप लोगों ने क्या कहा था कि ये वही एनर्जी है जो किसी भी ऑब्जेक्ट में ड्यू टू पोजीशन होता है, पोजीशन की वजह से। अगर मैं कहूँ कि ये ज़मीन है, ठीक है, अर्थ है, एक ऑब्जेक्ट इधर पे पड़ा है और एक ऑब्जेक्ट इधर पे है, तो कौन से पॉइंट पे, मिसाल के तौर पर ये पॉइंट ए हुआ, ये पॉइंट बी हुआ, कौन से पॉइंट पर इधर पे potential energy ज़्यादा होगा, तो डेफिनेटली आप लोग कहेंगे कि बी पर, क्योंकि इसकी पोजीशन इधर पे है, तो अगर मैं मैं इसको छोड़ रहा हूँ तो ये ज़मीन इतने हाइट के ऊपर है, ठीक है ना, हाइट के ऊपर, तो इसी हाइट की वजह से इसकी जो potential energy है ये भी ज़्यादा ही। ऑलरेडी आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में भी पढ़ा था और मैकेनिक्स में भी आप लोगों ने पढ़ा है, इवन आप लोगों ने ये प्रूव किया है। सिमिलर एग्जांपल जो है ये Electric potential का है, ठीक है। अगर Electric potential की डेफिनेशन अगर हम लोग देखें या Electrostatic potential, तो हम कह सकते हैं कि electrostatic potential can be defined as the potential energy या electric potential energy,
Electric potential energy per unit charge, ठीक है।
इसको हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं। Electric potential भी इसी तरह का है, लेकिन इसकी डेफिनेशन हम क्या कर सकते हैं कि this is the amount of work done divided by per unit charge या work done per unit charge. Mostly अगर ये चार्ज हम कन्वेंशनली चार्ज की बात कर रहे हैं तो हम इधर पे पॉजिटिव चार्ज लेते हैं। कौन सा चार्ज लेते हैं? Positive charge. अब क्वेश्चन अराइज होता है कि यार पॉजिटिव चार्ज के ऊपर अगर हम वर्क डन कर रहे हैं तो क्या ही हम स्पेस में करेंगे? नहीं, ये स्पेस में नहीं, ये इलेक्ट्रिक फील्ड में करेंगे। किस चीज़ में करेंगे? इलेक्ट्रिक फील्ड में ही करेंगे, लेकिन हमने चार्ज को ले जाना होगा opposite to the electric field lines. और इसका अब मिसाल मैं देने वाला हूं, opposite to the electric field लाइंस, ठीक है। इसका मिसाल किस तरह का है, चलो इसके ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर रहे हैं कि Electric potential तो मैंने डिफाइन किया कि ई, ई पोटेंशियल जो है ये बराबर होता है work done divided by charge, ठीक है। तो चलो इसके ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर रहे हैं कि भाई किस तरह मैंने एक चार्ज को लेना है, किस चीज़ को लेना है, चार्ज को मैंने लेना है और इसके ऊपर मैंने वर्क डन करना है, मैंने नहीं यानी बैटरी ने करनी है, ठीक है ना। और ये किसी भी इलेक्ट्रिक फील्ड में ये वर्क डन होगा और चार्ज को मुझे लेके जाना है opposite to the electric field. इसके ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर रहे हैं और थोड़ा मिसालें मैं आप लोगों को पेश कर रहा हूँ ताकि आप लोगों का कंसेप्ट और भी क्लियर हो जाए, ठीक है। इधर पे देखिए, यानी मैंने दो प्लेट्स लिए, ठीक है, दो प्लेट्स, एक है पॉजिटिवली चार्ज प्लेट्स और एक है नेगेटिवली चार्ज प्लेट्स, ठीक है। तो आप लोगों ने पढ़ा है कि कन्वेंशनली हम जब बात कर रहे हैं तो पॉजिटिव चार्ज है फील्ड लाइंस किधर पे होंगे, आउटवर्ड्स, और नेगेटिव चार्ज की तरफ इनवर्ड। तो इधर से आउटवर्ड है और इधर पे इनवर्ड है। और ये मेरे पास मौजूद है एक टेस्ट चार्ज, ठीक है, टेस्ट चार्ज। अगर अब मैं आप लोगों से कहूँ क्या कि क्या इस फील्ड का असर इस चार्ज पे होगा? नो, क्योंकि ये क्या है, ये infinity point है। क्या है? infinity point है, कोई भी असर नहीं होगा। अब असर कब स्टार्ट होगा? देखिए, तो सबसे पहले मैं जो पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को कहा कि electric potential is symbolically represented by V, और ये क्या है, the amount of work done है per unit charge, positive test charge. तो टेस्ट चार्ज के लिए मैं क्यू नॉट भी लिख सकता हूँ, नो प्रॉब्लम। अब देखिए, अगर वर्क है तो आया वर्क एनर्जी नहीं है, वर्क तो एनर्जी है, ठीक है ना, क्योंकि एनर्जी का डिफिनीशन हम किस तरह कर सकते हैं कि the ability of a body to do work is called what, energy. तो इधर पे एनर्जी अगर वर्क है तो वर्क क्या है, एनर्जी है। अगर मैं Electric potential energy की बात कर रहा हूँ तो इसको मैं यू से रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, किस चीज़ से, यू से, ठीक है। तो इधर पर अगर मैं क्या करूँ, इस V is equal to W by Q यानी work done per unit test charge is called what, electric potential. लेकिन Electric potential energy के लिए इधर पर W की जगह में change in potential energy divided by per unit charge is called what, electric potential. इस इक्वेशन के ऊपर थोड़ा डिस्कशन कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए ये चार्ज है, ये infinity point के ऊपर मौजूद है। अब इस चार्ज को मैं infinity point से लेता हूँ, ठीक है, infinity point से इसको मैं लेता हूँ और इसको इस इलेक्ट्रिक फील्ड में छोड़ देता हूँ। तो अभी मिसाल के तौर पर ये प्लेट ए हुआ और ये प्लेट बी हुआ। इस चार्ज को मैंने उठाया और इसको मैंने इसी फील्ड के अंदर छोड़ा। तो जब मैंने छोड़ा तो ये पॉजिटिव चार्ज है।
अब मैं आप लोगों से क्या जो कंसेप्ट है, क्या इस चार्ज के ऊपर जो है potential energy इस पॉइंट प्लेट ए के ऊपर ज़्यादा होगा या प्लेट बी के ऊपर? आप लोगों का क्या ख्याल है? यार देखिए इसके ऊपर मैं वर्क डन कर रहा हूँ और अपोजिटली टू द फील्ड में आ रहा हूँ, ठीक है। अब फील्ड इसी डायरेक्शन में है और चार्ज को मैं इसी डायरेक्शन में लेके आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, तो सेम चार्जेस रिपेल्स। तो इधर पर अगर मैं इसको लेके आता हूँ, इधर से इधर पे लेके आता हूँ, तो आया ये इधर पे ठहरेगा नहीं, इधर पे ही नहीं रुकेगा, क्योंकि इसको दिखा देगा। तो जब दिखा देगा तो ये वापस किधर पे जाएगा, माइनस प्लेट की तरफ ही क्या होगा, चला जाएगा, ठीक है। तो इसका मिसाल ऐसा है कि अगर ये ज़मीन है तो इस मार्कर को अगर मैं इस जगह से नीचे फेंकता नहीं हूँ, जस्ट छोड़ता हूँ, तो ये खुद जाता है, ठीक है ना। तो इसी पॉइंट पर पोटेंशियल ज़्यादा है और इसी पॉइंट पर पोटेंशियल क्या है, कम है, ठीक है। तो इसी वजह से मैं कह सकता हूँ कि potential energy at point B यानी चेंज इन पोटेंशियल जब आएगा तो मैं कह सकता हूँ कि potential energy at point B will be greater than potential energy at point A, ठीक है। तो अब देखिए इस इक्वेशन को अगर मैं ले लूँ कि electric potential is equal to electric potential energy per unit test charge, तो इस इक्वेशन में मैं डेल्टा यू की जगह ये लिख सकता हूँ, तो electric potential will be equal to U B यानी electric potential energy at point B minus electric potential energy at point A divided by Q naught अपनी जगह पर मैं लिख सकता हूँ, ठीक है। अब देखिए इधर पर जो पोटेंशियल है, पोटेंशियल भी किस पॉइंट पे सेवा होगा, ये इस वी बी पे सेवा ज़्यादा होगा और वी ए पे क्या होगा, ये कम होगा, ठीक है। तो इसको मैं लिख सकता हूँ कि delta V is equal to change in potential energy, electric potential energy per unit test charge, positive charge, ठीक है। तो अगर इस टेस्ट चार्ज को मैं इक्वलिटी की इस पार लेके आता हूँ तो ये क्या होगा, ये ऐसा बन जाएगा ये इक्वेशन कि delta U is equal to delta V Q naught multiplication में आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इधर ये जो चेंज इन पोटेंशियल है, Electric potential, इसको मैं किस तरह लिख सकता हूँ, change in electric potential energy will be equal to, तो डेल्टा डिफरेंस है तो कौन से पॉइंट पे ज़्यादा है, बी पॉइंट पे पोटेंशियल ज़्यादा है, तो मैं लिख सकता हूँ वी बी माइनस वी ए पे कम है और क्यू नॉट को अपनी जगह पर लिख लो। तो ये क्या है, ये Electric potential energy का डिफिनीशन हमारे साथ ये क्या आया, ये आ गया, ठीक है। दो डिफिनीशंस आप लोगों ने समझे कि Electric potential energy एक्चुअली क्या होता है, ठीक है, एंड Electric potential. तो Electric potential energy, Electric potential के बारे में आप लोगों ने कहा कि एक्चुअली ये क्या है, वर्क डन है per unit positive test charge, ठीक है, और वर्क एक्चुअली एनर्जी है। तो मैं कह सकता हूँ कि electric potential energy is actually the product of electric potential times test charge, ठीक है।
अब देखिए कि अगर इस जगह पर मैं यूनिट की बात करूँ तो यूनिट को किस तरह मैं डिफाइन करूँगा, ठीक है। अच्छा, अब देखिए इसका यूनिट जो वर्क है, वर्क क्या है, आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है कि वर्क जब मैं किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर फोर्स लगाता हूँ और ये ऑब्जेक्ट डिस्प्लेस होता है तो एक्चुअली ये एनर्जी है। वर्क क्या है, ये एनर्जी है, ठीक है, एनर्जी। तो वर्क एनर्जी है तो एनर्जी क्या है, ये वर्क डन हुआ, ये साइकिल आप लोगों के जहन में होना चाहिए। तो वर्क का यूनिट क्या है, जोल है, तो एनर्जी का यूनिट क्या होगा, बी जोल होगा। तो मैं इसको इस तरह लिख सकता हूँ कि जो वर्क का यूनिट है ये जोल है, जोल। और क्यों जो चार्ज का यूनिट है कूलम है, तो जोल पर कूलम किस चीज़ के बराबर होगा, जो potential difference है या Electric potential है ये बराबर होगा वोल्ट का, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ कि one volt is equal to one joule divided by one coulomb. तो आप लोगों से अब क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई Electric potential या potential difference का क्या है, तो actually potential difference is the difference between two points, लेकिन इसका जो यूनिट है दिस इज़ अ वोल्ट। और वोल्ट को आप लोग किस तरह डिफाइन कर सकते हैं, जब काम का मिकदार कितना हो, एक जोल, कितने चार्ज पर ये काम हो जाए, एक कूलम के ऊपर, तो ये किस चीज़ के बराबर होगा, एक वोल्ट के बराबर होगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि, कि if the amount of work is one joule and one coulomb charge to bring it in the opposite direction of the field, so the amount of electric potential will be one volt. अब देखिए infinity point इधर पे था, ठीक है, तो ये वन कूलम चार्ज है, इसको मैंने उठा लिया infinity point से और इसको मैं इनसाइड द फील्ड मैंने छोड़ा, किधर पे, फील्ड मैंने छोड़ा। तो इधर से मैंने स्टार्ट किया और इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाई, तो ये डिस्प्लेस हुआ, क्या लगाया मैंने, फोर्स लगाई, ये डिस्प्लेस हुआ, तो मैंने वर्क डन किया, कितना वर्क डन किया, वन जोल वर्क डन किया, मैंने इसको इधर से इधर तक लेके आया, ठीक है ना। लेकिन ये काम दोबारा मैं बता रहा हूँ, ये मैं नहीं करूँगा, ये बैटरी करेगी। अब मैं एक छोटा सा मिसाल आप लोगों को एक सर्किट बनाकर मैं आप लोगों को इसका मिसाल देता हूँ, ठीक है। तो ये अपोजिट डायरेक्शन आती है, किस चीज़ के अपोजिट आती है, फील्ड के अपोजिट आती है। तो इधर पर जो काम की मिकदार है वन जोल है, चार्ज कितना है वन कूलम के ऊपर ये काम होता है। तो इधर पर जो टोटल Electrostatic potential difference है तो कितना होगा, ये वन वोल्ट होगा, ठीक है। एनी क्वेश्चन? अच्छा जी, अब देखिए, अब मैंने ये एक सर्किट बनाया, ठीक है, लेकिन ये सर्किट क्या है, ये ओपन है। अब क्या है, ओपन है। क्यों ओपन है? अभी इससे जो स्विच है, इधर पे जो स्विच आप लोगों को नज़र आती है, ये स्विच ऑफ है, ठीक है ना, या ओपन है, मैं इस तरह कह सकता हूँ ओपन है, मतलब ये रास्ता खुली है, तो इससे चार्ज की फ्लो नहीं होगी। मैंने क्या अटैच किया है, potential difference सोर्स आप कह सकते हैं, जिसको हम बैटरी कहते हैं, ठीक है, इसको आप EMF सोर्स भी कहते हैं, ठीक है। EMF क्या है इसके ऊपर फिर बात करेंगे, ठीक है। अब देखिए बैटरी को मैंने कनेक्ट किया है, ये पॉजिटिव प्लेट है और ये क्या है, नेगेटिव प्लेट, ये बैटरी का सिंबल है। अब देखिए अगर मैं आपसे कहूँ कि आया इस दौरान जो स्विच ओपन है तो आया इससे करंट गुजर जाएगी और बल्ब ऑन होगा, तो आपने क्या कहना है, नहीं, स्विच ओपन है, ठीक है। तो मैं अगर इसको क्लोज़ करूं तो डेफिनेटली इधर पर आप लोगों ने कन्वेंशनली जो आप लोगों ने बताना है क्या करना है, आप लोगों ने करंट की डायरेक्शन ये नहीं लेनी है, आपने ये लेना है, ठीक है ना, क्योंकि कन्वेंशनली जो करंट की फ्लो है ये एक्चुअली पॉजिटिव चार्ज की वजह से ही होता है, ठीक है। तो इधर पर जो चार्जेस है पॉजिटिव चार्ज ही फ्लो होगी, ये इस रेजिस्टर यानी बल्ब से पास हो जाएगी, बल्ब लाइट देगी, यानी ये क्या है, हाई पोटेंशियल है, ठीक है। और ये जाएगी जाएगी जाएगी, इधर से पास होकर इधर पर वापस आएगी, ये क्या है, लो पोटेंशियल है। तो अब इधर से जो चार्जेस हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ तो आसानी से बह जाती है, लेकिन इस बैटरी के अंदर ये चार्जेस, अगर ये मैंने बैटरी बनाई पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है, तो ये लो पोटेंशियल है और ये हाई पोटेंशियल है, तो इस लो पोटेंशियल से ये चार्ज किस तरह हाई पोटेंशियल की तरफ आएगी, तो ये बैटरी ही इसके ऊपर काम कर रही है। इसी वजह से इस बैटरी को कहता है potential difference सोर्स, यानी potential difference source is equal to work कर रही हैं, किस चीज़ के ऊपर वर्क कर रही हैं, इस चार्ज के ऊपर वर्क कर रही हैं, और इसको कहते हैं EMF फोर्स, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। यानी EMF जो है ये भी work done per unit charge है, लेकिन ये लो पोटेंशियल से होगी हाई पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। तो EMF की जो यूनिट है वो भी जूल पर कूलम है या वोल्ट है, ठीक है। और जो Electric potential difference की यूनिट है वो क्या है, वो भी जूल पर कूलम है। इसी तरह वर्क का एनर्जी भी जूल है और Electric potential energy का भी यूनिट क्या है, जूल है। तो इन चीज़ों के बारे में आप लोगों ने समझना होगा इसको कि what is the difference between potential difference. तो देखिए potential difference ये है, ये चार्ज के ऊपर काम होता है, ये हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ जाती हैं, ठीक है। लेकिन EMF क्या है, ये लो पोटेंशियल से चार्ज लेके आएगी हाई पोटेंशियल की तरफ, तो इसी वजह से बैटरी कमज़ोर पड़ जाएगी, बैटरी काम करेगी चार्ज के ऊपर, ठीक है ना। तो this is the huge difference between what electric potential difference and EMF, ठीक है, कि इसमें चार्ज जाएगी हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ और इसमें कैसा low potential to high potential, ठीक है। इसका एक छोटा सा मिसाल मैं और भी देना चाहता हूँ, ठीक है। कॉमन मिसाल ये है कि जो Electric potential difference है और EMF है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, इसके बीच क्या फ़र्क है। तो मैंने वैसे पहले तो एक्सप्लेन किया, लेकिन इसका एक शॉर्ट सा एग्जांपल मैं आप लोगों को बहुत आसानी से देता हूँ। देखिए ये तालाब है, ठीक है, क्या है, दिस इज पॉन्ड, तालाब है जो पानी से भरा पड़ा है, ठीक है। और ये मैंने पाइप लगाया है और इधर पर मैंने एक व्हील रखी है। तो अगर मैं कहूँ कि इस पाइप में मुझे पानी लेके जाना है, इस जगह से ये जाएगा, पानी इस पर जब पड़ जाएगी तो ये क्या होगा, रोटेट होगी और ये पानी वापस किधर पे जाएगी, इस पॉन्ड के अंदर ही वापस जाएगी। क्या करूँगा, इधर से ये जो है लो पोटेंशियल है, ठीक है, और ये क्या है, हाई पोटेंशियल है, और मैंने एक बंदे को खड़ा किया है, ठीक है। ये बंदा क्या करे, इसके हाथ में मैंने कप दी है, इसको मैं कह रहा हूँ कि इधर से पानी उठाओ, तो ये पानी इधर से उठाता है और इसको पहुंचाता है इस जगह पर, इधर पर इसको डाल देता है। तो जब पानी डाल देता है इधर पे तो ये जाता है, ये क्या है, अब हाई पोटेंशियल है, अब क्या है, ये लो पोटेंशियल है। तो जब ये पानी जाएगी इस व्हील पे पड़ेगी, और जब व्हील पे पड़ेगी तो व्हील क्या होगा, ये रोटेट होगा, क्या होगा, रोटेट होगा, यानी वर्क डन करेगा, क्या करेगा, वर्क डन करेगा, ठीक है। तो हम देखें From low potential to high potential जब ये चली जाती है तो इसको कहते हैं EMF. लेकिन इधर पर जो हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल की तरफ ये जाएगी तो इसको कहते हैं potential difference, ठीक है। तो इधर पे भी वर्क डन होता है, इधर पे भी वर्क डन होता है, लेकिन इधर पर इसकी मिसाल क्या है? इसकी मिसाल इधर पे है बैटरी। क्या है ये? बैटरी। आखिर ये तक जाएगा, यानी बैटरी में चार्ज क्या होगी? ख़त्म होगी, ठीक है ना। और इधर पे क्या है? High potential to low potential है, तो मतलब इसको क्या कहते हैं? Potential difference, ठीक है। So thank you very much.